निकाई चुनाव में प्रथम चरण का प्रचार आज से बंद हो गया है जिसको लेकर कानपुर में सभी पार्टियों ने आज शाम पांच बजे से पहले अपनी ताकत जोगी इसी गड़ी में बीजेपी के कैबिनेट मंत्री सुलेश खन्ना ने एक रोड़ चो किया था लेकिन इस दौरान कुछ नेताओं की गाड़ी जाम में फस गई जिसने गुसाए नेताओं ने एक बस वाले की जमकर पिटाई तक कर डाली तो कानपुर में ये बीजेपी नेताओं की गुंडागर्दी की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जिसमें बस वाले की बीजेपी नेताओं ने जाम में फसने की वजह से गुसे में आकर बिटाई कर डाली